सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। आप सभी का दीदी बहुत हमें प्यार मिल रहा है, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। आप अपना प्यार इसी तरह हमारे चैनल के लिए बनाए रखें और नई नई योजनाओं के बारे में मैं आपको अवगत कराती रहूँगी। पीएम आवास योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र जी दीदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 नवंबर 2016 को पीएमएवाई जी योजना की शुरुआत की थी, जिसका मकसद है 2022 तक सभी को घर देना। इस योजना के अंतर्गत अब तक एक दशमलव छब्बीस करोड़ घर पहले ही बनाए जा चुके हैं। अब इस योजना के तहत यूपी के छः दशमलव एक लाख लोगों को उनके घर की सौगात दी गई। जी हाँ, प्रधानमंत्री आवास योजना साल 2022 तक देश के हर व्यक्ति के पास अपना घर हो, इसी लक्ष्य को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पीएम नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री आवास योजना पीएमएवाई की शुरुआत की। इस योजना के तहत अब पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश को बड़ी सौगात दी। राज्य के छः दशमलव एक लाख लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दो हज़ार छः सौ इक्यानवे करोड़ की सहायता राशि जारी की गई है। यूपी के छः दशमलव एक लाख लोगों को नए घर की सौगात। आपको बता दें कि योजना में पाँच दशमलव तीस लाख ऐसे लाभार्थी हैं जिन्हें आर्थिक सहायता की पहली किस्त मिलेगी, जबकि अस्सी हजार लाभार्थी ऐसे हैं जिन्हें दूसरी किस्त मिलेगी। पीएमएवाई एक ऐसी स्कीम है जिसे शहरी और ग्रामीण लोगों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। ये कम इनकम वाले लोगों के लिए ईडब्ल्यूएस और एलआईजी वाले ग्रुप को मिलने वाली क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम है। इसमें होम लोन पर ब्याज दरों में सब्सिडी मिलती है। योजना की सबसे खास बात सरकार की ओर से दी जाने वाली ढाई लाख रुपए की सब्सिडी है। जी हाँ दीदी, योजना के सबसे खास बात सरकार की ओर से दी जाने वाली ढाई लाख रुपए की सब्सिडी है, जो कि प्रोत्साहन का काम करती है।
आज का वीडियो बनाने का मेरा मकसद है दीदी कि आप सभी को पी एम ए वाई योजना के लिए आवेदन कैसे करें, इसके बारे में डिटेल से बताना है। अब तक इस स्कीम का फ़ायदा देश के लोगों, जी हाँ, देश के लाखों लोग उठा चुके हैं। अगर आप भी इस स्कीम का फ़ायदा उठाना चाहती हैं तो आपको बेहद आसान सी प्रक्रिया को पूरा करना है, जो सबसे पहले जानते हैं कि इस स्कीम के लिए आप आवेदन कैसे कर सकते हैं। इसके दो तरीके हैं दीदी, ध्यान से सुने, इसके दो तरीके हैं। पहला, वेबसाइट के ज़रिए जान लीजिए, प्रधानमंत्री आवास योजना की ऑफिशियल वेबसाइट, इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप सभी को दीदी पी एम ए वाई के लिए ऐप से आवेदन करना होगा। यहाँ अपना आधार नंबर डालें और अपना नाम लिखें। इसके बाद टर्म को टिक कर चेक कर पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद एक नया पेज खुलेगा जो एक एप्लीकेशन फॉर्म है। इस एप्लीकेशन फॉर्म में आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म में आपको सभी ज़रूरी जानकारियाँ जैसे नाम, mobile number, email ID, personal जानकारी, इनकम स्टेटमेंट, बैंक अकाउंट भरना है। सारी जानकारी भरने के बाद आपको सेलेक्टमर चेकबॉक्स बटन का क्लिक करना होगा और कैप्च डालना होगा और सेव करना होगा। इससे आपका ऑनलाइन अप्लाई प्रोसेसिंग पूरा हो जाता है। तो दीदी आप सभी से निवेदन है कि मैंने जो लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी हैं, आप उस पर क्लिक करके अपना फॉर्म भर सकती हैं। पीएम आवास, पीएम जी हाँ, प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ आप उठा सकती हैं। तो ये सभी लोग कर सकती हैं दीदी, लेकिन कोई जल्दी फॉर्म ही नहीं भरते हैं कि हमारा होगा ही नहीं, यही सोच रहती है कि सबको नहीं मिल पाता है। या तो आप फॉर्म भरने जाएंगे तो सभी लोग बोल देंगे आपका ये मकान है, ये घर है, इसलिए आपका नहीं होगा। तो ऐसा नहीं, अगर गरीब महिलाएं हैं, ग्रामीण महिलाएं हैं, जिनके पास खुद का अपना घर नहीं है, जैसे है आपके सास ससुर का बनाया हुआ घर है, आपके पास अपना पर्सनल कोई घर नहीं है, जर्जर हो चुका है घर को, तो आप लोग आवेदन कर सकती हैं। अगर आपका सरकारी नौकरी नहीं है, अगर प्राइवेट भी है तो ढंग का नहीं है, तो इन चीज़ों के बारे में ध्यान रखिए और आप अप्लाई करिए, क्योंकि आप लोग को भी प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिलेगा। तो इसके लिए आपको भी पहल करनी होगी और फॉर्म भरना होगा, क्योंकि जब तक आप अप्लाई नहीं करेंगी तब कैसे मालूम होगा कि आपको आवास मिलेगा या नहीं। अगर पहले ही से आप मन में बैठा लेंगे कि हमको आवास नहीं मिलेगा, हम लोग उसके योग्य नहीं हैं, तो ऐसा नहीं है। मैंने सर्वे किया है, बहुत से ऐसी महिलाएं हैं जिनको आवश्यकता है आवास की, जिन्हें ज़रूरी है कि उनको पास एक आवास हो। प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ उन्हें मिलना चाहिए था, लेकिन नहीं मिल रहा है। तो न मिलने के कारण कि वो लोग फॉर्म नहीं भरती हैं। जी हाँ, अप्लाई ही नहीं करेंगी तो कैसे मिलेगा। तो कोशिश करिए आप लोग, मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, उस पर क्लिक करके आपके घर में कोई दीदी पढ़ा लिखा हो उनसे आप फॉर्म भरवाइए, या तो आप जन सेवा केंद्र पे जाकर भी फार्म भरवा सकती हैं। फार्म भराएंगी तो अगर आप उसके योग्य होंगी तो आपको ज़रूर मिलेगा। आप सभी दीदियों से अनुरोध है हमारा कि आप अगर स्वयं सहायता समूह की महिला हैं तो आप सभी को चाहिए कि स्वयं सहायता समूह के जो पंच सूत्र हैं उनका पालन करती रहें। अगर पंच सूत्र का पालन हो रहा है तो समूह इज़ the best, वो बहुत ही अच्छा समूह कहलाता है और उसके समूह में ज़्यादा से ज़्यादा ऋण आता है और ऋण लेकर कोई रोज़गार भी कर सकती है। नौकरियां भी आती हैं दीदी, जब नौकरी का अपडेट आएगा तो मैं अपलोड कर दूंगी, आप लोग देखकर अप्लाई कर सकते हैं। फ़िलहाल इस समय कोई ऐसा भी नौकरी का ऑप्शन नहीं आया है, अगर जब आएगा तो उसका मैं अपडेट डाल दूंगी और आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा। इंटर होंगी, हाई स्कूल होंगी, बीए होंगी, पोस्ट ग्रेजुएट होंगी, जो भी आप दुनिया हो अपने अनुसार आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकती हैं। तो अभी तो नहीं आया है, जब आएगा तो मैं अपलोड कर दूंगी। आपको स्वयं सहायता से रिलेटेड हर प्रकार की जानकारी स्वयं सहायता से आपको Prerana tv Channel के माध्यम से दी जा रही है। तो आप सभी से अनुरोध है, आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और जो भी एसएचजी की महिलाएं हैं, स्वयं सहायता समूह की महिलाएं हैं, उनको भी सब्सक्राइब कराइए, क्योंकि कहती हैं कि हमें कोई जानकारी नहीं मिलती, कोई योजनाओं के बारे में नहीं मालूम होता। तो जब तक दीदी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगी आपको नई नई योजनाओं के बारे में नहीं मालूम होगा। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो में इतना ही।